चैप्टर 20 के फिर्स्ट पार्ट में हम देखेंगे इटॉमिक स्पेक्ट्रा क्या होते हैं, बोहर्स मॉडल अफ़ आटम और उसके अंदर क्वान्टाइजड अनर्जीज, क्वान्टाइजड रेडियाय क्या होते हैं और आखर में हम देखेंगे हाइड्रोजन एमिशन स्प पिछले चाप्टर में हमने देखा कि बहुत से ऐसे फिजिकल फिनौमेना थे जिनको क्लासिकल फिजिक्स एक्स्प्लेइन नहीं कर सकती। ऐसा ही एक फिनौमेना एटॉमिक स्पेक्ट्रा भी है, यह फिनौमेना क्या है? एक वाक्यूम ट्यूब के अंदर नेगिटिवली जी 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 कि वो radiation क्यों emit कर रहे थे और दूसरा जब उस radiation को देखा गया, analyze किया गया, तो उसके अंदर सिर्फ दो, एक, दो frequencies थी, यानि सब frequencies नहीं थी, इस तरह के spectrum को, spectrum का मतलब होता है, एक ऐसा graph जो frequencies दिखाता है, इस तरह के spectrum को कहते है, line spectra, क्योंकि इसमें frequency की दो lines है, spectrum emit कर रहे थे, और hydrogen चुँके atoms हैं, तो इस तरह जो atom का spectrum होता है, इसको atomic spectra कहते है, इसे तरह molecular spectra हो सकता है, और किसी और भी object का spectrum हो सकता है, black body का spectrum हो सकता है, जो spectrum molecules emit करते हैं, वो bands की शकल में होते हैं, यानि उसके अंदर bands of frequencies होती हैं, मगर continuous नहीं होता, पूरी range नहीं होती frequencies की, black body जो spectrum radiate करती है, क्योंकि black body एक ideal body होती है, जो सारी frequencies absorb और emit करती है, इसलिए उसके अंदर सारी frequencies मुझूद होती हैं, और उसके spectrum को continuous spectrum कहते हैं, अब सवाल ये था, कि hydrogen का atomic spectra को classical physics explain नहीं कर सकती थी, क्योंकि अभी तक जो हमारे पास model था है, atom का, उसके मुदाबिक, atom को की radiation emit करने की कोई वज़ा समझ नहीं आती थी, और फिर radiation सिर्फ lines की शकल में, यानि line spectrum, सिर्फ एक या दो frequencies emit होना, भी classical physics explain नहीं कर सकती थी, radiation emitted from hydrogen-filled discharge tube is dispersed by a prism, यानि prism में इसको हमने analyze करके देखा किसके अंदर कौन सी frequencies है, spectrum observe is called, hydrogen के case में हमारा spectrum, line spectrum था, उसमें सिर्फ चन्दिक frequencies थी, बाकि options हम देखते हैं, continuous spectrum कैसा होता है, जिसके अंदर सब पूरी frequency range होती है, जो black body emit करती है, band spectrum molecules emit करते हैं, और उसके अंदर कुछ bands of frequencies visible होते हैं, absorption spectrum क्या होता है, यह जो spectrum हमने देखा hydrogen का, यह emission spectrum था, क्योंकि hydrogen के उपर electrons bombard किये गए और उसने radiation emit की, तो जो radiation emit करता है, वो emission spectrum होता है, absorption spectrum, emission spectrum का opposite होता है, उस case में हम hydrogen के उपर एक range of frequencies की radiation डालते हैं, या light उसके उपर डालते हैं, और पर देखते हैं कि वो कौन सी frequencies absorb करता है, यह बिलकुल emission का opposite होता है, जो frequencies emission में emit हो रही हैं, वो ही frequencies absorption में, वो absorb करेगा hydrogen और बाकी सब frequencies emit करतेगा, तो इस तरह के spectrum को absorption spectrum कहते हैं, हम इस चाप्टर में Bohar's Model of the Atom पढ़ेंगे, क्योंकि वो hydrogen spectrum को explain करता है कि यह क्यों है इस तरह का, उससे पहले तक जो model atom का लोग देखते थे, वो Rutherford model था, इस चाप्रोमना को explain नहीं कर सकता, Rutherford model क्या था, Rutherford ने gold foil experiment किया, एक gold foil बहुत बारी जिसकी thickness एक atom के बराबर थी, उसके उपर उसने alpha particles bombard के, alpha particles helium के nuclei होते हैं, दो proton और दो neutron, उसने देखा कि ज़्यादर alpha particles इस gold foil के अंदर से गुजर जाते थे, और कुछ मुख्लिफ angles के उपर reflect back हो जाते थे, इससे उसने ये अखिस किया, कि ज़्यादर तर atom empty space होता है, मगर उसके अंदर center में एक positively charged nucleus है, जिसकी विज़े से alpha particles जो खुद भी positively charged होते हैं, वो जब उससे टकराते हैं तो reflect back हो जाते हैं. नील्स बोहर ने atomic spectra को explain करने के लिए, एक model पेश किया atom का, जुसके तीन postulates हैं. पहला ये, कि atom के गिर्द electrons fixed orbits में move कर रहे होते हैं. दूसरा postulate, किसी एक orbit में electron का जो angular momentum होता है, वो integral multiple होता है, h over 2 pi का. n की value, 1, 2 या 3 हो सकते हैं, इनके बीच में कोई value नहीं ले सकता, सिर्फ वो orbits exist करते हैं. electron सिर्फ उन orbits में मौझूद होता है, उसके लावा बीच में किसी जगा पे मौझूद नहीं हो सकता. तीसरा postulate, कि जब एक electron high orbit से low orbit में move करता है, तो वो अपनी extra energy एक photon या quantum की शकल में emit कर देता है. quantum की energy, max Planck की quantum theory के मताबिक, एक quantum में कितनी energy होती है, h times f, जो उसकी frequency होती है. तो बोहर ने Planck's की theory इस्तेमाल करते हुए, यह postulate बनाया, कि जब जो quantum वो emit करता है, उसकी energy, high energy state में उस electron की जो energy थी, let's say E2, minus low energy state में जो उसकी energy थी, let's say E1. इन दोनों energies के difference के बराबर energy होगी, इस photon के अंदर जो वो emit करेगा. अब यह model, hydrogen के line spectrum को किस तरह explain करता है, हमने दो बात इं explain करी थी, कि जब electrons bombard किये गए, तो वो radiation क्यों emit कर रहा था, और radiation के अंदर सिर्फ दो frequencies क्यों थी. तो पहली बात उसने कहा कि जब हम इसके पर electrons bombard कर रहे थे, तो यह electrons, उसके hydrogen के electrons के साथ टकराते हैं, इनको unstable कर देते हैं, यह low energy state में चले जाते हैं, और फिर वो photons emit करते हैं, जो radiation हम देखते हैं, वो दर असल इन photons की वज़े से होती हैं, और फिर इसके अंदर सिर्फ line spectrum, यानि एक या दो frequencies इसलिए थी, क्योंकि यह orbits fixed हैं, और हमेशा electron एक खास frequency वाला photon emit करेगा, जो हमें line spectrum की शकल में नज़र आता है. According to Rutherford's atomic model, positive charge in an atom is concentrated at its center. Nucleus में positive charge होता है, Rutherford ने alpha particles उसके पर बंबाद करके देखा. बाकी options आप देख सेकते हैं, the form of positive electrons गलत है, is spread uniformly गलत है, क्योंकि वो सिर्फ center में था, is readily deflected by alpha particles. The positive charge in an atom is readily deflected by an alpha particle. ये भी option ठीक हो सकता है, क्योंकि alpha particles उसके nucleus से तक्रा के deflect होते थे, मगर हमेशा नहीं होते थे, ज़्यादा तर वो बीच में से कुज़र जाते थे, gold foil के. इसलिए option A ज़्यादा ठीक है, क्योंकि वो हर केस में true है, कि positive charge concentrated center में होता है. The bulk of the mass of an atom is concentrated in its, हमें पता है, nucleus के अंदर. If an electron in an atom jumps down from higher to lower, higher से lower में आएगा, तो वो energy emit करेगा, extra energy. Absorb वो तब करेगा, जब वो lower से higher में जाएगा, क्योंकि lower के अंदर, उसके अंदर, कम energy होती है, जब वो higher energy में जाना चाते है, तो इसको photon या energy absorb करनी पड़ेगी, और जब वो higher से lower में आएगा, तो वो energy emit करेगा. When electron absorbs energy, it jumps to higher energy level. In Bohr's atomic model, electron does not fall into the nucleus, because, अब nucleus positively charged होता है, electron negatively होता है, तो वो उसके अंदर क्यों नहीं किर जाता? First option, electrostatic attraction is balanced by mechanical force, जो के centripetal force हो सकता है, जो के electrostatic force ही provide कर रहा होता है. Electron is not a particle, quantum rules do not allow it, it has a negative charge. Negative charge की वज़े से तो उसको गिर जाना चाहिए, इसलिए यह option हम गलत कर सकते हैं. Quantum rules do not allow it, quantum rules जो हमने पढ़े हैं, वो यह हैं कि वो quantum की form में photon submit करता है, उसकी विज़े से attraction के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते हैं. Electron is not a particle, electron particle और wave दोनों की तरह बहेव करता है, लेकिन यह नहीं कहा जा सकता कि electron particle नहीं है. तो हम फिर option A को ही ठीक कर सकते हैं, कि electrostatic attraction balance होती है, mechanical force क्योंकि वो centripetal force प्रवाइड करी होती है, electrostatic attraction. जिस तरहां जमीन के गिर्द हम satellites भेचते हैं, satellites हमेशा free fall करी होती हैं, और वो जमीन के attraction के विज़े से, जमीन के ऊपर नहीं गिरती हैं, इसी तरह electron भी nucleus के उपर नहीं गिरता. According to Bohr's atomic model, energy is radiated in the form of a photon by an atom whenever, emit तब होती है, जब हो higher energy से lower energy पे आता है. One of its electrons speed up in its orbit. Speed से कोई फर्ट नहीं पड़ता. Speed up या down होने से photons emit नहीं होते. One of its electrons jumps from higher to a lower, option C. Lower से higher में चप जब जाएगा, तो हो energy absorbed होगी. Bohr's atomic model is based on the assumption that angular momentum n h over 2 pi होता है, यह उसका second postulate है, यह ठीक है. Total energy of electron in respective orbit remains constant. यह भी ठीक है, एक orbit के अंदर electron की energy fixed रहती है. When electron jumps from higher to lower, then energy of emitted photon is this, यह जए ठीक है. तो तीनों options ठीक है. Bohr का जो model है, उसके मताबक, electron सिर्फ कुछ खास radii के उपर के अंदर exist कर सकता है, और उसके बीच में किसी जगा पे electron नहीं हो सकता. हम hydrogen atom के लिए वो radius calculate करने की कोशिश करते हैं. हमें यह पता है कि electron सर्कल में move कर रहा है, centripetal force half mv square के बराबर होता है. हम कहते हैं कि हम nth orbit की बात करें, उसके अंदर velocity electron की vn है. Centripetal force, electrostatic force provide कर रहा है, जो के k e square over r square है. e square इसलिए कि electron और proton के दर्मियान force है, और वो दोनों का charge एक जितना है, इसको हम e square लिख लेते हैं. rn square, nth orbit का radius. यहां से सब कुछ है, हमारे पास सब कुछ constant है सिवाए vn के velocity. velocity हम कहां से ले सकते हैं, second postulate Bohor's model का mvnr, यानि अंकिलर मोमेंटम, integral multiple energy, h over 2 pi का. यहां पे जो n होता है, इसको कहते हैं principal quantum number. और यह हमें बता रहा होता है कि हम किस orbit की बात करें. n1 होता है first orbit में and so on. तो हम यहां से velocity की value लेते हैं और इदर पुट करते हैं और finally हम rn find करना चाहते हैं. तो rn की value हमारे पास आती है, एक constant होता है बड़ा सा और उसके साथ n square, principal quantum number squared. यह जो constant है, जब n1 होगा, तो r1 उस constant के बराबर होगा. तो इसको हम r1 कह देते हैं. और इसकी value, चुकि यह constant है, 0.053 newton meter है. इसलिए hydrogen atom के case में, अगर मैं second radius find करना चाहती हूँ, तो वो n square r1 है, n square 2 square 4 r1. इसी तरह third find करना चाहती हूँ, nine times r1. इससे हम देख सकते हैं कि कुछ खास radii हैं, कुछ खास distances हैं, जिनके उपर electrons exist कर सकते हैं, उनके बीच में नहीं exist कर सकते हैं, और यह radius हम ने hydrogen के लिए find के. Radius of first orbit of an atom is r1 hydrogen के लिए. Radius of second will be, second क्या होना चाहिए? rn is equal to n square r1. 4 times r1. 4 times 0.05354020 something, b option. Radius of first power orbit in hydrogen is, first क्या होता है? 0.053 nanometer. तो हमें कौन सा option ठीक लग रहे? b option ठीक लग रहे, लेकिन यह nanometer में 10 अच्छ पार minus 10. तो इसको मैं अगर इदर ले जाओं, तो यह 10 अच्छ पार minus 9, 10 अच्छ पार minus 10 बन जाएगा. Option b. The radius of first orbit is r. The radius of third orbit will be rn n square r. Third के केस में 9 times r, capital R हमें कहा हुआ है. तो third orbit में 9 times r होगा. और बहुर मॉडल के मताबग, ना सिर्फ fixed radius में electron move कर सकता है, मगर हर एक radius के साथ, एक energy associated है. यानि उस orbit में जब electron होगा, तो उसकी उतनी energy होगी. वो energy हम hydrogen के लिए calculate करते हैं. Electron की total energy, उसकी kinetic energy plus potential energy का sum है. Kinetic energy है half mvn square, और potential energy, चुँके electrostatic field के अंदर मुझूद होने के वज़े से potential energy है, तो electrostatic force k square over r square, force को distance से multiply करते हैं, तो potential आता है, जोके असल में work done होता है, तो इसको हम radius से multiply करते हैं, हमारे पास ये potential energy आजाती है. Final calculations के बाद, हमारे पास energy बराबर होती है, minus k e square over r n के, r n हम पहले calculate कर चुके हैं, किसके बराबर है, hydrogen के case में, n square r1, जोके एक और constant था, हम अब ये वाले constant भी उसमें add करते हैं, तो हमारे पास एक और constant आजाता है, minus e naught, e naught, constant energy, divided by n square, तो nth orbit के अंदर energy के लिए, हमारे पास formula आगया, minus e naught over n square, जोस तरह हमारे पास radius के लिए था, अगर हम hydrogen के second orbit में देखना चाहते हैं, तो वो e2 बराबर होगा, minus e naught over 2 square, यानि के 4, और e naught की क्या value होती है, यानि hydrogen के first orbit के अंदर, जो electron होता है, उसकी energy, एक constant है fixed है, 13.6 electron volts के बराबर होती है, hydrogen के first orbit में मुझूद electron की energy, 13.6 electron volts होती है, एक constant है, इस electron को अगर मैं इस orbit में से knock-out करना चाहती हूँ, तो मुझे 13.6 electron volts इसको provide करने पड़ेंगे, जब electron निकल जाता है एक atom से, तो उसके उपर positive charge आ जाता है, और हम कहते हैं के वो ionize हो गया, इसके लिए इस energy को ionization energy भी कहते हैं, इसके अलावा, एक orbit से, lower orbit से higher orbit में electron को move कराने के लिए, उतनी energy चाहिए होती है, जतना इन दोनों orbits के energy level में फर्क होता है, और चुँके हम इसको excite करा रहे होते हैं, यानि higher energy में लेके जा रहे होते हैं, इसलिए इस energy को excitation energy कहते हैं, तो numerical value of ground state energy for hydrogen atom is, क्या formula है energy nth orbit में calculate करने का, minus e0 over n square, n की जगा 1 put करें, हमारे पस आएगा e1 minus 13.6 volt, तो हमें negative sign के साथ इसको select करना है, e0 की value positive 13.6 होती है, मगर energy के लिए हमें इस पूरे formula को consider करना है, जिसमें negative sign भी शामिल है, the total energy of an electron remains constant, कब constant रहता है, किसी allowed orbit में, या किसी भी orbit में, या jumping from lower to higher या higher to lower, जब electron jump करता है एक orbit से दूसरे में, तो उसकी energy change हो जाती है, या वो absorb करता है या emit करता है, इसलिए COD को हम cross कर सकते हैं, any orbit और allowed orbit, चुँके नील्स बोहर का जो model है, उसके अंदर सिरफ कुछ orbits allowed हैं, तो हम allowed orbit वाला ठीक करते हैं, क्योंकि किसी भी orbit में, एलेक्ट्रॉन्स रह नहीं सकता हैं, इस model के मताबएक, speed of an electron of hydrogen atom, are related to principal quantum number as, principal quantum number क्या था, angular momentum, n times h over 2 pi, integral multiple होना चाहिए, और इस n को principal quantum number कहते हैं, तो वी इसके साथ किस तरह related है, यही हमारे पास relationship है, यह speed है, electron की, और यह उसका principal quantum number है, और हम देख सकते हैं, कि यह directly proportional है, तो direct proportion वाला, हम इसको ठीक कर सकते हैं, speed of an electron in nth orbit of hydrogen atom is, हम वोही वाला postulate, second postulate model का, n times h over 2 pi, इसमें से हम velocity को इसे रहने देते हैं, हमारे पास क्या आएगा, m, r, तो यह option c है हमारे पास, sorry, option c नहीं है, n h over 2 pi m r, option a, hydrogen atom के अंदर, lower state को n, और higher state को p कहते हैं, और हम कहते हैं, कि एक electron p से n चल में आया, तो उसने quantum emit किया, hf, उसकी frequency f थी, उसने quantum की energy कितनी थी, p state वाली energy, minus n state वाली energy, energy के लिए हमने क्या formula calculate किया है, n state में energy, minus e not over n square होती है, तो हम लिख सकते हैं, p को एक number consider करते हैं, n को एक number consider करते हैं, minus e not over p square, minus e not over n square, मजीद हम frequency को lambda से change कर लेते, क्यूंकि हम lambda की form में इसको देखना चाहते हैं, ताकि constant सारे एक side पे आ जाएं, lambda times frequency c के बराबर होती है, तो हमारे पास आ जाता है, 1 over lambda, minus e not over hc, ये एक पूरा constant आ गया, 1 over p square, minus 1 over n square, ये जो relationship है, इसमें हम n और p की values पुट करें, इस constant की value पुट करें, तो हमारे पास जो wavelengths आती हैं, वो experimental results, जो hydrogen atom spectrum, line spectrum emit कर रहा था, exactly वो ही wavelengths emit कर रहा था, जो इस formula के मताबक आती हैं, यनि कि बहुर का model, हमारे experimental results के साथ match करता है, spectral lines occur when electrons, absorb energy, या emit energy, या radiate energy because of their orbital motion, या radiate energy because of their change in orbital motion, तो hydrogen atoms, line spectrum emit करते हैं, क्योंकि electron high से low state में आ रहा होता है, B option इसका ठीक है, absorb तब करते हैं जब वो low से high में जा रहा हो, और orbital motion की विज़े से वो energy radiate नहीं करते,